अक्सर आप जब भी बैंक में जाते हैं तो कई बार आपसे एक ही चीज कही जाती है कि लंच के बाद आना। और इन्हीं कुछ शब्दों के कई बार मीम्स भी बनते हैं कि जब भी आप बैंक जाते हैं, काम से टलने के लिए जो बैंक अधिकारी है वो हमेशा से ये कह देते हैं कि लंच के बाद आना। लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए? आपके कुछ अधिकार है जो आपको पता होने चाहिए। अगर आपसे कोई ऐसा कहे कि लंच के बाद आना, तो आप इसकी शिकायत भी कर सकते हैं। बैंक अधिकारियों के दुर्व्यवहार की खबरें कई बार सामने आ चुकी हैं। बैंक अधिकारी कई बार लंच कहकर अपने काम को टाल देते हैं और घंटों तक फिर ब्रेक भी ले लेते हैं, मगर बैंक अधिकारी ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। अगर आपको बैंक के इन अधिकारों के बारे में पता होगा तो आप अपना काम आसानी से पूरा कर सकते हैं। और अगर कोई बैंक अधिकारी ये काम करने से इनकार करता है तो आप उसकी शिकायत भी कर सकते हैं। तो चलिए आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या आपके अधिकार है जो आपको पता होने चाहिए। अगर कोई आपसे बदतमीजी से बात करता है या अगर आपके काम को टाल देता है या आपको घंटों तक इंतजार करना पड़ता है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, कहाँ पर आप इसकी शिकायत कर सकते हैं, क्या-क्या इसका प्रोसेस रहने वाला है, आज इसी के बारे में जानकारी देंगे। बैंक अधिकारी ग्राहकों से अभद्र व्यवहार, मारपीट, लिंग, धर्म और उम्र पर कभी भी कमेंट नहीं कर सकता है। डरा धमकाकर किसी कॉन्ट्रैक्ट पर सिग्नेचर भी नहीं करवा सकता है। इसके अलावा किसी स्कीम में बेवकूफ बनाकर निवेश नहीं करवा सकते हैं। किसी दूसरे के साथ ग्राहक की पर्सनल जानकारी नहीं शेयर कर सकता है। साथ ही ग्राहकों के खाते से संबंधित जानकारी देने से मना नहीं कर सकता है। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिस पर आपको पता होना जरूरी है कि अगर आपको इन चीजों के लिए मना किया जाता है तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आप इसकी शिकायत भी कर सकते हैं। आपको बताएंगे कि कहां पर आप शिकायत कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि बैंक कर्मचारी एक साथ लंच पर नहीं जा सकते हैं। अगर आपको कभी ये कहा जाए कि लंच के बाद आना, अभी आप कोई भी अपना काम नहीं करवा सकते हैं क्योंकि ये लंच टाइम हो चुका है, तो आपको बता दें कि ऐसा कभी भी नहीं होता है। यानी कि अगर कई बार आप लंच टाइम में चले जाते हैं तो वहां पर कोई ना कोई एक अधिकारी, कोई एक कर्मचारी मौजूद होना चाहिए जो आपकी जो काम है उसे करवा सके। और अगर ऐसा नहीं होता है तो आप इसकी भी शिकायत कर सकते हैं। एक आईटीआर में मिली जानकारी के मुताबिक बैंककर्मी एक एक करके लंच पर जा सकते हैं। इस दौरान नॉर्मल ट्रांजैक्शन चलता रहेगा। अगर कोई कर्मचारी काम करने से इनकार करे या फिर घंटों तक इंतजार करवाए तो इसकी शिकायत आप बैंक में रखे शिकायत रजिस्टर में लिखकर करवा सकते हैं। इससे कुछ नहीं हो तो आप बैंक मैनेजर से भी शिकायत कर सकते हैं। इसके अलावा आप भारतीय रिजर्व बैंक, लोकपाल या उपभोक्ता फोरम में शिकायत भी दर्ज करवा सकते हैं। देखिए, आप शिकायत करने के लिए आपको कुछ यहाँ पर चीजें बताई जाएगी, जैसे कि C M S dot R B I dot O R G dot in, इसके साथ साथ C R P C at the rate R B I dot O R G dot in पर ईमेल भेजकर शिकायत कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप ईमेल नहीं भेजना चाहते हैं तो आप toll free number one triple four eight पर भी शिकायत अपनी दर्ज करवा सकते हैं। इसके अलावा आप बैंक के टोल फ्री नंबर पर भी कभी भी कॉल कर सकते हैं और अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप इन नंबर्स पर, यानी कि जो टोल फ्री नंबर्स आपको बताए गए हैं, उस पर आप कभी भी शिकायत कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो लॉकर में रखे होते हैं और उसमें दीमक लग जाती है, जिससे वो पूरे तरीके से खराब भी हो जाता है। तो ये जिम्मेवारी आपकी बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। इसकी जो भरपाई है वो हमेशा से बैंक ही करेगा। अगर कोई भी बैंक ये करने से मना कर देता है तो इसकी जिम्मेवारी आपकी कभी भी नहीं होने वाली है। इसकी भी शिकायत आप टोल फ्री नंबर पर कर सकते हैं। यानी कि एक बार फिर से आपको बताएंगे कि आप कहां कहां पर इसकी शिकायत कर सकते हैं। सबसे पहले आपको दो ईमेल आईडीज बताएंगे, जिसमें C M S dot R B I dot O R G dot in और साथ साथ C R P C at the rate R B I dot O R G dot in पर आप ईमेल भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको टोल फ्री नंबर भी बताया गया है वन ट्रिपल फोर एट, ये आपको टोल फ्री नंबर बताया गया है। आप इस पर अपनी जो भी शिकायत है बैंक से रिलेटेड या अपने लॉकर से कोई भी संबंधित आपकी कोई भी यहाँ पर शिकायत है तो आप इस पर दर्ज भी करवा सकते हैं, क्योंकि आपको अपने खुद के जो अधिकार है उसका पता होना चाहिए। तो अगर आपको भी कोई दिक्कत अभी पेश आ रही है तो आप इन नंबर्स पर ज़रूर कॉल कर सकते हैं। और ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए आप बने रहिए Nationspeaks के साथ। Nationspeaks के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।